नमस्कार साथियों, नॉलेज बैंक बैंक में आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूँ। कैसे हैं आप सब साथियों? आप सबको इंतज़ार है एग्ज़ाम का, हरियाणा पुलिस के एग्ज़ाम का और हरियाणा ग्रुप डी का। तो उसी के रिगार्डिंग ये वीडियो है कि उसका एग्ज़ाम कब होने वाला है और मुख्यमंत्री ने मनोहर लाल खट्टर जी ने जो है क्या घोषणा कर दी। यदि आप जानना चाहते हैं तो आप पूरी वीडियो ध्यान से देखिए और हम बात करते हैं आने वाले इसी कुछ मिनटों में। ये देखिए, प्रदेश में शीघ्र होगी पुलिस में सात हज़ार जवानों की भर्ती। मनोहर लाल ने क्या कहा है ये देखिए, करनाल की न्यूज़ है। मनोहर लाल, मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने सरकार कहा कि प्रदेश सरकार के पास विकास कार्यों के लिए धन की कोई कमी नहीं है। पारदर्शी एवं सूचना प्रौद्योगिकी का अधिक से अधिक प्रयोग कर व्यवस्था परिवर्तन के माध्यम से प्रदेश के लोगों को भ्रष्टाचार रहित शासन देने में पिछले चार वर्षों में पहल की गई है। लगभग चार हज़ार से अधिक पुलिसकर्मियों की पूर्ण पारदर्शिता से भर्ती की गई थी और सात हज़ार पुलिसकर्मियों की भर्ती आगामी दो महीनों में कर दी जाएगी। यानी कि आने वाले आने वाले दो महीनों में आप ये मान के चलिए, जो है मनोहर लाल खट्टर जी ने जो घोषणा की है कि वो आने वाले दो महीने में मतलब कि भर्ती कर देंगे। और सीएम ने कहा कि जो है सार्वजनिक विकास कार्य बताएँगे, हम सब उसको हम तुरंत करवाएँगे। सार्वजनिक जो भी विकास कार्य है वो बताए और हम उसको तुरंत करवाएँगे। सरकार के पैसे को जहाँ ज़रूरी है वहाँ पहले लगाना है, किसी भी काम को शेष नहीं रहने दिया जाएगा। मुख्यमंत्री ने अपने दौरे के दौरान ग्रामीणों से द्वारा मांगी गई सभी मांगों को तुरंत करवाने का आश्वासन दिया और यहाँ बताया कि <clears throat> जो है कि सात हज़ार जवानों की जल्द से जल्द भर्ती करवा दी जाएगी। तो ये मुख्यमंत्री जी ने जो है दो महीने का समय दिया है। यदि ये सच होता है कि हाँ हो जाएगा जो है दो महीने में ये भर्ती, तो ज़रूर बहुत अच्छी खबर है। और बाकी वैसे घोषणाएँ जो है बहुत बार हो चुकी हैं पहले भी कि दो महीने की, छः महीने की, तीन महीने की, चार महीने की। तो अब अब की बार क्या होता है, तो घोषणाएँ जो भी हैं तो वो घोषणाएँ आप भी कर लीजिए, क्या होगा क्या नहीं होता है। तो इसी वीडियो के साथ, और मैंने आपको मैं बता देता हूँ कि मैंने यह यह न्यूज़ सुबह ही बता दी थी कि जो है मुख्यमंत्री ने जो कल क्या घोषणा की थी, तो वह वीडियो भी आप देख सकते हैं। आज यह न्यूज़पेपर में भी आ चुका है और मैंने जो है कल शाम को ही मुझे पता चल गया था और मैंने वो वीडियो सुबह डाल दिया था आपको बताने के लिए, और अब ये न्यूज़पेपर में आया हुआ है तो आप एक बार फिर से अब डाल दिया गया है आपको बताने के लिए, प्रूफ करने के लिए कि यह है। तो थैंक यू साथियों, आपने वीडियो यहाँ तक देखा, आपका धन्यवाद।